StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. The Iraq War 2003 to 2011। Welcome to StudyIQ IAS। मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आज की कहानी मिडल ईस्ट में हुए दूसरे gulf war की है। इस वॉर को Iraq War के नाम से भी जाना जाता है। ये वॉर 2003 में शुरू हुआ और अगले आठ सालों तक बिना किसी सिग्निफिकेंट गेन के यूँ ही चलता रहा। लेकिन इसकी कहानी शुरू करने से पहले आपको याद दिला दें कि इससे कुल दो सालों पहले अमेरिका के ऊपर एक बहुत बड़ा आतंकवादी हमला हुआ था। जी हां, हम बात कर रहे हैं 9/11 टेररिस्ट अटैक्स की। जैसा कि हम जानते ही हैं, इस अटैक को Afghanistan based terror group al Qaeda के द्वारा अंजाम दिया गया था। अब आप सोच रहे होंगे कि इस अटैक का iraq से क्या लेना देना है। दोस्तों, माना कि 9/11 में iraq का कोई रोल नहीं था, लेकिन अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी का यह परसेप्शन था कि iraq अगले 9/11 को अंजाम जरूर दे सकता है। उनको यह लगता था कि अगर वर्ल्ड की सिक्योरिटी को इंश्योर करना है तो सद्दाम हुसैन को उसकी गद्दी से हटाना ही होगा। और क्योंकि iraq के पास पहले भी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन पाए गए थे, इसीलिए यह रिस्क और भी ज्यादा खतरनाक था। और इसी का सहारा लेते हुए अमेरिका 2003 में iraq पर फिर एक बार अटैक कर देता है। वहाँ उसको वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जैसा तो कुछ हाथ नहीं लगता है, लेकिन इस वॉर के बाद iraq पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाता है। आठ साल तक चले इस वॉर में अमेरिका सद्दाम हुसैन को तो खत्म कर देता है, लेकिन iraq को स्टेबलाइज करने में आज तक भी सफल नहीं हो पाया है। तो क्या थी इस वॉर की पूरी कहानी, इसके क्या कारण थे और इसका कैसे अंत हुआ, ये सब हम आज जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। Events leading to war. दोस्तों, जैसा कि हम जानते ही हैं, 1990 में हुए gulf war की सभी हॉस्टिलिटीज 28 फरवरी 1991 को खत्म हो जाती हैं। अमेरिका द्वारा लेड कोalition फोर्सेस और iraq के बीच एक सीज फायर साइन होता है, जिसके साथ इस वॉर पर पूर्ण विराम लग जाता है। वॉर के दौरान इराकी आर्मी और iraq के इंफ्रास्ट्रक्चर को काफी हद तक डिस्ट्रॉय कर दिया गया था, लेकिन अमेरिका अपने एक मेजर ऑब्जेक्टिव यानी सद्दाम हुसैन को उसकी गद्दी से हटाने में सफल नहीं हो पाया था। इसीलिए ये सद्दाम हुसैन को कंट्रोल में रखने के लिए एक कंटेनमेंट पॉलिसी अपनाते हैं, जिसके तहत कोalition फोर्सेस जाने से पहले नॉर्दर्न iraq में मौजूद कुर्द्स और सदर्न iraq में शियाइट फोर्सेस को प्रोटेक्शन देने के लिए इन दोनों रीजन्स में एक नो फ्लाई जोन इंपोज कर देते हैं, जिससे कि इराकी गवर्नमेंट इन रीजन्स पर अटैक ना कर सके। कहा जाता है कि अमेरिका ने उस वॉर के खत्म होने के बाद इन रीजन्स की फोर्सेस को सद्दाम के अगेंस्ट जाने के लिए कहा था।
उनको लगता था कि ये अपराइजिंग्स ही सद्दाम हुसैन को उसकी गद्दी से हटा देंगी, लेकिन असल में ऐसा नहीं हो पाया। उल्टा सद्दाम ने इन दोनों ही अपराइजिंग्स को क्रश कर दिया। खैर, इसके अलावा सद्दाम को कंटेन करने के लिए इराकी इकोनॉमी पर सैंक्शंस की बौछार की गई। यूएन के द्वारा iraq पर ट्रेड एम्बार्गो लगा दिया जाता है, यानी अब कोई भी देश उसके साथ इंपोर्ट या एक्सपोर्ट नहीं कर सकता था। यूएन यहां पर ऑयल फॉर फूड नाम का एक प्रोग्राम भी चलाता है, जिसके तहत iraq से ऑयल के बदले उसको फूड और बाकी ह्यूमैनिटेरियन सप्लाई दी जाती है, लेकिन उसको किसी तरह का पैसा या वेपन्स सप्लाई नहीं किए जा सकते थे। इसी के साथ iraq के केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स को खत्म करने के लिए यहां पर यूएन स्पेशल कमीशन की एक इंस्पेक्शन फोर्स को भी डिप्लॉय किया जाता है। लेकिन अमेरिका का कहना था कि iraq इन फोर्सेस के काम को हैम्पर कर रहा है और वो अपनी डिसआर्मामेंट ऑब्लिगेशन को सीरियसली नहीं ले रहा है। अगस्त 1998 में iraq इस इंस्पेक्शन को यह कहते हुए पूरी तरह से रिमूव कर देता है कि ये फोर्सेस अमेरिका के लिए iraq में जासूसी कर रही थी। इसी को देखते हुए अक्टूबर 1998 में यूएस में iraq लिबरेशन एक्ट पास किया जाता है। इसके तहत सद्दाम को हटाना यूएस फॉरेन पॉलिसी का एक ऑफिशियल एजेंडा बन जाता है। इसके अंडर iraq में डेमोक्रेटिक ऑपोजिशन ग्रुप्स को 97 मिलियन डॉलर्स की असिस्टेंस दी जाती है ताकि iraq में डेमोक्रेसी को एस्टैब्लिश किया जा सके। एक महीने बाद यूएस और यूके की फोर्सेस सद्दाम के न्यूक्लियर, केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स के प्रोडक्शन को डिस्ट्रॉय करने के लिए iraq में एक बॉम्बार्डमेंट कैंपेन लॉन्च करते हैं। इस कैंपेन का नाम था ऑपरेशन डेजर्ट फॉक्स। खैर, 2000 में जूनियर जॉर्ज बुश अमेरिका के प्रेसिडेंट बनते हैं और वो iraq के अगेंस्ट एक बेहद अग्रेसिव पॉलिसी अपनाते हैं। उन्होंने अपने इलेक्शन कैंपेन में भी ये कहा था कि अगर वो जीतते हैं तो वो iraq लिबरेशन एक्ट को पूरी तरह अप्लाई करेंगे और ये सद्दाम को हटाने में एक सॉलिड स्टार्टिंग पॉइंट का काम करेगा। 9 सितंबर 2001 को अमेरिका पर एक बहुत बड़ा टेररिस्ट अटैक होता है और इसी के बाद सद्दाम को हटाने के एफर्ट्स बहुत तेजी से स्पीड अप होते हैं। अब यहां यह तो सबको पता ही था कि iraq का अलकायदा से कोई कनेक्शन नहीं है, इसीलिए 9/11 अटैक्स को डायरेक्टली iraq के इन्वेजन के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। इसीलिए प्रेसिडेंट बुश यहां पर इस इन्वेजन का ग्राउंड वर्क तैयार करते हैं। जनवरी 2002 में अमेरिका को एड्रेस करते हुए वो iran, iraq और नॉर्थ कोरिया को एक्सिस ऑफ ईविल का हिस्सा बताते हैं। वो कहते हैं कि यूएस किसी भी कीमत पर दुनिया की सबसे खतरनाक रेजीम्स को यह अलाउ नहीं करेगा कि वो दुनिया के सबसे खतरनाक वेपन्स किसी के खिलाफ इस्तेमाल करें। सितंबर 2002 को प्रेसिडेंट बुश iraq में न्यूक्लियर वेपन्स की प्रेजेंस का हवाला देते हुए अपने इन्वेजन के प्लान को यूएनएससी में पेश करते हैं।
दोस्तों, इस बीच कई अमेरिकन और बाकी वेस्टर्न कंट्रीज की इंटेलिजेंस सोर्सेज ये कंफर्म कर चुकी थीं कि iraq के पास न्यूक्लियर वेपन्स होने का कोई एविडेंस नहीं मिला है। कई सोर्सेज का कहना था कि इसके होने के चांसेस ना के बराबर हैं और iraq वेस्टर्न वर्ल्ड के ऊपर कोई थ्रेट पोज नहीं कर सकता। हालाँकि यूके यूएस के इन्वेजन प्लान को सपोर्ट कर रहा था, लेकिन फ्रांस और जर्मनी इसके खिलाफ थे। एक लंबी डिबेट के बाद यूएनएससी ने रेजोल्यूशन 1441 पास करते हुए iraq में अपनी इंस्पेक्शंस को वापस शुरू करने की बात की। साथ ही यह भी कहा गया कि अगर इन फोर्सेस को अपना काम करने नहीं दिया गया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत भयानक हो सकते हैं। थर्टींथ नवंबर को सद्दाम हुसैन इस इंस्पेक्शन के प्रपोजल को एक्सेप्ट करता है। फरवरी 2003 को इंस्पेक्शन फोर्सेस कंफर्म कर देती हैं कि iraq में न्यूक्लियर वेपन के प्रोडक्शन के कोई सबूत नहीं मिले हैं। इस बीच अक्टूबर 2002 में यूएस कांग्रेस प्रेसिडेंट बुश को iraq के ऊपर अटैक करने के डिसीजन की पावर दे देती है। इस बीच प्रेसिडेंट बुश अमेरिकन पब्लिक का भी अच्छा खासा सपोर्ट हासिल कर लेते हैं। 2003 में US secretary of state Colin Powell फिर से iraq में वेपन्स के छिपे होने के आर्ग्यूमेंट्स प्रेजेंट करते हैं। साथ ही वो इस बार iraq और अलकायदा के लिंकेजेस के आर्ग्यूमेंट्स भी प्रेजेंट करते हैं। इस प्रेजेंटेशन के बाद यूएस और यूके समेत यूएनएससी के कुछ और मेंबर्स iraq में फोर्स यूज करने का रेजोल्यूशन पास करते हैं, लेकिन फ्रांस, रशिया की ओर से वीटो के हाई चांसेस होने और कनाडा और जर्मनी से सपोर्ट न मिलने की वजह से यूएस इस रेजोल्यूशन को विड्रॉ कर लेता है। 17 मार्च को प्रेसिडेंट बुश सद्दाम और उसके दोनों बेटों को सरेंडर करने और iraq को छोड़ने के लिए 48 घंटे की डेडलाइन देते हैं। इस बीच दुनिया के कई देश और अमेरिका के खुद की कई इंटेलिजेंस और मिलिट्री ऑफिसर्स इस वॉर के अगेंस्ट प्रेसिडेंट बुश को वार्न करते हैं। यूएन इस वॉर को यूएन चार्टर और इंटरनेशनल लॉ के अगेंस्ट बताता है, लेकिन अमेरिका अपना माइंड बना चुका था। और फाइनली यूएस प्रोटेस्टर्स और यूएन की बात बिना सुने ऑपरेशन इराकी फ्रीडम लॉन्च कर देता है। Operation Iraqi freedom March 2003 to May 2003। 19 मार्च 2003 को अमेरिका लगभग 40 देशों की कोalition फोर्सेस के साथ मिलकर iraq पर हमला बोल देता है। दिन के अर्ली आवर्स में यूएस iraq में एयर स्ट्राइक्स लॉन्च करता है। यहां पर उनके द्वारा शॉक एंड ऑ की पॉलिसी अपनाई जाती है। इसका मतलब यह होता है कि अपने राइवल्स को इतनी इंटेंसिटी के साथ अचानक अटैक किया जाए कि वो इसको झेल ही ना पाएं।
पहले फेज में यूएस और उसके एलाइज बागदाद और बाकी इराकी सिटीज पर भारी बमबारी शुरू कर देते हैं। बागदाद में मास डिस्ट्रक्शन के वेपन्स के टारगेट्स पर सीक्रेट रेड्स की जाती हैं। यहां नोट करने वाली बात यह है कि अंत तक उनको यहां पर कोई भी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं मिलता है। खैर, 19 मार्च की रात को नाइट स्टॉकर्स सदर्न और वेस्टर्न बॉर्डर्स में iraq के 70 से भी ज्यादा मिलिट्री आउटपोस्ट्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। ट्वेंटियथ मार्च को यूएस और ब्रिटिश ग्राउंड फोर्सेस कुवैत की साइड से iraq में एंटर करती हैं। 26 मार्च को ये ट्रूप्स टर्की की साइड से नॉर्दर्न फ्रंट को भी ओपन कर देते हैं। नॉर्दर्न साइड से कर्डिश फोर्सेस एरिका ट्रूप्स का साथ देती हैं। केवल चार हफ्तों के अंदर अंदर बागदाद समेत iraq की ज्यादातर मेजर सिटीज यूएस के कंट्रोल में आ जाती हैं। फर्स्ट मई तक प्रेसिडेंट बुश यहां अपने सभी मेजर कॉम्बैट ऑपरेशंस को एंड कर देते हैं। थर्टींथ दिसंबर 2003 आते आते तिकरीत से सद्दाम हुसैन को भी कैप्चर कर लिया जाता है। 2006 में सद्दाम हुसैन को हैंग कर दिया जाता है। इस तरह iraq का रूथलेस डिक्टेटर तो वहां से चला गया था, लेकिन iraq में अब जो होने वाला था वो भी सद्दाम की डिक्टेटोरियल रेजीम से कुछ कम नहीं था। और वो क्या था, आइए देखते हैं। इंसर्जेंसी 2003 टू 2011। तो दोस्तों, सद्दाम की सत्ता गिरने के बाद अब सवाल यह था कि इस कंट्री को रूल कौन करेगा। जाहिर सी बात है कि सद्दाम की रेजीम के गिरते ही iraq में एक पावर वैक्यूम क्रिएट हो जाता है। सद्दाम का एडमिनिस्ट्रेशन एक बेहद सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन था जिसने पूरी कंट्री को एक साथ बांध कर रखा था। लेकिन इस एडमिनिस्ट्रेशन के गिरते ही देश में अलग-अलग एथनिसिटी के लोग पावर पर कब्जा करने के लिए आगे आते हैं। ये सभी ग्रुप्स अपने अपने मिलिशियाज को खड़ा कर देते हैं। यहां अमेरिका कर्ड्स और शियाइट फोर्सेस को पहले ही अपनी साइड कर चुका था। उनको यह दिलासा दी गई थी कि सद्दाम के हटने के बाद उनकी सभी डिमांड्स पूरी कर दी जाएंगी, और ऐसा ही होता है। टेंथ अप्रैल 2004 को सद्दाम को कैप्चर करने के बाद US forces radical Shia majority को सत्ता सौंप देती हैं। इस बात को लेकर देश की कई एथनिक फैक्शंस एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हो जाते हैं। अब ये मल्टी एथनिक कंट्री एक डेवस्टेटिंग इंसर्जेंसी की चपेट में आ जाती है। पूरा का पूरा iraq अनस्टेबल हो जाता है। इस मैसिव इंस्टेबिलिटी के बीच यूएस यहां पर 2005 में इलेक्शंस ऑर्गेनाइज कराता है। इन इलेक्शंस में भी पावर मेजॉरिटी शिया के पास ही जाती है। शियाज पावर में आते ही एंटी सुन्नी पॉलिसीज लॉन्च करते हैं। सुन्नीज के अगेंस्ट पूरे देश में ऑपरेशन का माहौल छाया रहता है। ऐसे में सुन्नी लीडर्स भी इस वायलेंस में शामिल हो गए। उन्होंने शिया फोर्सेस के अगेंस्ट वायलेंट अटैक्स करने शुरू कर दिए। पूरा देश अब शिया सुन्नी और बाकी एथनिक कॉन्फ्लिक्ट्स की आग में झुलस रहा था। यहां पर शिया और सुन्नी फोर्सेस को दो मेजर प्लेयर्स का सपोर्ट मिलता है।
सुन्नी फोर्सेस को सऊदी अरेबिया और शिया फोर्सेस को iran सपोर्ट करता है। ये दोनों देश इंटेलिजेंस, वेपन्स, मनी और बाकी चीजों के जरिए यहां अपने अपने प्रॉक्सी ग्रुप्स को सपोर्ट करते हैं। ऐसे ही अनस्टेबल और कॉन्फ्लिक्ट रिडन माहौल में यहां पर टेररिस्ट ग्रुप्स को पनपने का फर्टाइल ग्राउंड मिल जाता है। isis और अलकायदा जैसे टेररिस्ट ग्रुप्स देखते ही देखते iraq में बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं। आए दिन बागदाद में वायलेंट बॉम्बिंग्स देखने को मिलती हैं। 2004 से लेकर 2007 तक ये एथनिक वायलेंस यहां अपने पीक पर होती हैं। iraq में एक समय पर 100 से ज्यादा मिलिशिया ग्रुप्स बनकर तैयार हो गए थे। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या टेररिस्ट ग्रुप्स अपने साथ मिलिशिया जरूर रखते थे। तो दोस्तों, यहां एक नहीं बल्कि मल्टीपल फ्रंट्स पर क्लैशेस देखने को मिल रहे थे, जिसमें एक मेजर क्लैश एथनिक लीडर्स और गवर्नमेंट के अगेंस्ट था, जबकि दूसरा फॉरेन फोर्सेस और टेररिस्ट ग्रुप्स के अगेंस्ट। इस बढ़ती वायलेंस को देखते हुए यूएस मार्च 2007 में यहां अपने ट्रूप्स की संख्या को तेजी से बढ़ा देता है, जिसके परिणाम स्वरूप मार्च 2008 तक आते आते यहां पर वायलेंट अटैक्स का नंबर काफी हद तक रिड्यूस भी हुआ। लेकिन 2011 में प्रेसिडेंट ओबामा की गवर्नमेंट इस वॉर को खत्म करते हुए अपने सभी ट्रूप्स को iraq से वापस बुला लेती है। यानी अमेरिका इस सिविल वॉर के दलदल से खुद को वापस खींच लेता है। लेकिन उसके बाद भी iraq में इंसर्जेंसी ने थमने का नाम नहीं लिया। पहले यहां पर टेररिस्ट अटैक्स का टारगेट अमेरिकन फोर्सेस बना करती थी। ये ज्यादातर हमले फॉरेन ट्रूप्स के बेसिस पर किए जाते थे। लेकिन 2011 में जब अमेरिकन ट्रूप्स यहां से वापस चले गए, उसके बाद इन अटैक्स का टारगेट देश की मिलिट्री फोर्सेस बनी, जिनमें मुख्य रूप से शिया मौजूद थे। कंक्लूजन। तो दोस्तों, इस पूरे वॉर में वन ट्रिलियन डॉलर्स के साथ साथ लगभग टेन थाउजेंड अमेरिकन सोल्जर्स और दो लाख इराकी लोगों की बलि दी गई। और इसका परिणाम क्या हुआ? इसके परिणाम स्वरूप एक ऐसे मिडिल ईस्ट का जन्म हुआ जिसकी इंस्टेबिलिटी आज इतने सालों बाद भी अपने पीक पर है। यहां पर लोगों की सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस बद से बदतर हो चुकी हैं। सेक्टेरियन वायलेंस के चलते लाखों की संख्या में लोग अपने घरों को छोड़कर यहां से पलायन कर चुके हैं। ये लोग रेफ्यूजीज बनकर मिडल ईस्ट और यूरोप के देशों में शरण लेने पर मजबूर हो गए हैं। आज टेरर से मुक्त होना तो दूर, बल्कि iraq खुद ग्लोबल जिहादिस्ट मूवमेंट का हब बना हुआ है। यहां से टेररिस्ट ग्रुप्स पूरे विश्व भर में टेररिज्म को सप्लाई करते हैं। तो कुल मिलाकर अमेरिका का जो वॉर टेररिज्म से लड़ने के लिए शुरू किया गया था, वही वॉर iraq को इतने सालों से टेररिस्ट वायलेंस की आग में झुलसा रहा है। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।